G7 Summit में क्या कुछ फोकस रहना है इस पर बातचीत के लिए हमारी सही होगी कादमनी शर्मा हमारे साथ है कादमनी G7 Summit में भारत को विशेश आमंतरन मिला है महमान देश के रूप में वो मौझूद होगा इस पूरे summit का क्या focus रहेगा और भारत की इसमें मौजूदगी को किस सरे से देखा जा रहा है देखे सबसे पहले तो PM जो है वहाँ पर outreach जो summit है उसको संबोधित करेंगे एसी जानकारी जो विदेश मताले के प्रवक्ता है रंदीर चायसवाल उन्होंने वहाँ पहुशने पर दी है इसके अलावा कई bilateral भी हो सकते हैं जो जेवर्जिया मिलोनी है उनके साथ तो होगा है क्योंकि वो host country है उनके अलावा भी कई नेताओं के साथ द्विपक्षय है उसमें भारत को तो इंवाइट किया ही गया है 11 देशों को कुल मिलाकर इंवाइट किया गया है महमान की तोर पर उसमें जो कुछ Latin American देश है कुछ African देश है उनको भी इनवाइट किया गया है focus लेकिन मुख्य तोर पर यह देखा जा रहा है कि जो रूस Ukraine युद्ध है उ युकरेड को लगातार जो हत्यार है या बाकी जो सामान है युद के वो बेजे जा रहे हैं पैसे दिये जा रहे हैं एक पैक्ट भी साइन हुआ है जो बाइडन और जैलेंस्की के बीच जिसमें उन्होंने मिलिटरी एसिसंटिंस की बात की है जो बाइडन ने 10 साल का ये पैक्ट है यह यहीं पर हुआ है इतली में ही हुआ है तो एक focus जो है वो कुल मिलाकर युक्रेइन पर है लेकिन भारत का जहां तक सवाल है भारत कोई पक्ष नहीं ले रहा है भारत ना तो रूस के पक्ष में है ना वो युक्रेइन के पक्ष में है भारत शांती के पक्ष में और बार बार ये कह रहा है कि जो भी समस्याए हैं जो भी मसले हैं वो बाचीत के जरिये सुलजाए जा सकते हैं भारत ने जो प्लिये महरों नी जाने के पहले ये भी कहा है कि जो एकनौमी की बात होगी वहाँ पर AI की बात होगी इन सब के बारे में बात वहाँ पर होगी तो ये सारी बाते जरूर है लेकिन भारत का वहाँ मौझूद होना इसलिए भी काफी एहम है क्योंकि हमने देखा है किस तरह से कई विशो के नीता, चाहे वो जलेंसकी हों या फिर बाकी नीता हों वो ये चाहते हैं कि भारत जो है, वो पीस प्रोसेस में कहीं न कहीं शामिल हो, सुटजरलैंड में जो पीस टॉक हो रहे है, पीस सम्मिट जो हो रहा है, उसमें भी भारत को बार-बार बुलावा आया है, एक formal invite भी आया है, लेकिन वहाँ पर Secretary West जो है पवन कपूर वो जा रहे हैं भारत का प्रतिनी जित्वा करने के लिए, तो एक तरह से ये देखा जा रहा है कि भारत अगर इसमें कोशिश करता है, तो शायद एक बार युद्ध विराम जो है, जो एक शांतिस थापित करने की कोशिश है, उस दिशा में बढ़ा जा सकता है, लेकिन भारत किसी एक पप्ष के साथ होता नहीं दिखना चाहता है, तो ये सभी चीजें यहाँ पर एक दिखेंगे साफ तौर पर, लेकिन ये जरूर है कि पी-एम का वहाँ होना काफी एहमियत रखता है, खासकर इस माहौल में दुनिया में जो हो रहा है इस वाक्त. बहुत बहुत शुक्रिया डेटेल से ये तमाम जानकारी और इस बातचीत के लिए कादमने आपका.